जिलाधिकारी ने वानाडोंगरी के हॉस्टल में रखे गए क्वारंटाइन मरीजों को हटाने का आश्वासन दिया है। जिलाधिकारी को निवेदन देकर कार्यालय के सामने से ठिया आंदोलन कर इस विषय पर आंदोलन किया गया।
गुरुवार को nagpur शहर के हॉटस्पॉट क्षेत्र के एक सौ छब्बीस corona संशयित मरीजों को वानाडोंगरी के शासकीय हॉस्टल में लाए जाने के विरोध में शुक्रवार की सुबह क्षेत्र के विधायक समीर मेघे अपने लोगों के साथ जिलाधिकारी कार्यालय पहुंच जिलाधिकारी रविंद्र ठाकरे को ज्ञापन सौंपकर इन सब संशयित मरीजों को कहीं और स्थानांतरित करने की मांग की है। जब तक मांग पूरी नहीं होती तब तक जिलाधिकारी कार्यालय के सामने ठिया आंदोलन करने की बात कही है। जिलाधिकारी को ज्ञापन सौंपकर अपने साथियों के साथ विधायक मेघे ने कार्यालय के सामने ठिया आंदोलन शुरू किया। करीब तीन घंटे के बाद जिलाधिकारी ठाकरे ने बुलाकर पाँच बजे तक सभी संशयित मरीजों को स्थानांतरित करने का आश्वासन दिया है, जिसके बाद ठिया आंदोलन समाप्त किया गया। इस वक्त विधायक मेघे के साथ वानाडोंगरी नगर परिषद की नगराध्यक्ष वर्षा शाहकार, उपाध्यक्ष कृपाशंकर गुप्ता, सभापति बालू मोर, आबा काले, सतीश शाहकार मौजूद थे।
मी आदरणीय कलेक्टर साहेबांचा मनपूर्वक आभार मानतो. तातडीने त्यांनी आमच्या मागणीला मागणी केलं, <clears throat> मागणी मंजूर केली आणि आज संध्याकाळी पाच सहा वाजेपर्यंत हे सगळे संशयित रुग्ण यांना वानाडोंगरीतनं शिफ्ट करतील. मी परत एकदा कलेक्टर साहेबांचा मनपूर्वक आभार मानतो.
भाऊ, काय विषय होता नेमका?
एकशे सव्वीस संशयित रुग्ण हे nagpurचे त्या वानाडोंगरीच्या शासकीय हॉस्टेलमध्ये ठेवण्याचा निर्णय काल घेतला होता आणि कालपासून प्रचंड तिथल्या लोकांमध्ये भीती आणि नाराजगीचा विषय होता, कारण का ज्या परिसरात या रुग्णांना ठेवलं होतं तिथे एक तिथे त्या गावाची पाणी पुरवठा योजनेची विहीर आहे आणि फार मोठ्या प्रमाणात लोकांना भीती होती आणि तोच मुद्दा घेऊन तिथे काही चांगली फॅसिलिटी पण नव्हती. तिथे फक्त तीन चार बाथरूम किंवा टॉयलेट्स होते आणि कुठेतरी लोकांमध्ये फार भीतीचा निर्माण होता. बाजूला M I D C परिसर आहे आणि हा सगळं लक्षात घेता आम्ही विनंती केली होती आणि ती विनंती आमची मंजूर झाली. त्याच्याबद्दल मी परत एकदा कलेक्टर साहेबांचा मनपूर्वक आभार मानतो.
INBCN news के लिए वाड़ी से सुनील शेट्टी के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।